तो हलो एब्रीवान इन दिस क्लास वी विल ट्राइट तो उंडरस्टैंड तो कॉंसेट आप मैगनेटिक टेप आपने पुराने समय में जरूर देखा होगा कि जिसको हम कैसेट भी बोलते थे कैसेट ठीक है म्यूजिक सुनने के लिए सौंग सुनने के लिए हम म्यूजिक प अपने हैं तो इसमें क्या होता है इसमें एक नातली को हता है जिस में मेगनेटिक कौटिंग कि जातीक है इसमें एक रील होती है आपने देखाँ कं़alin क्रीफिए औरNow आप ने सकते हैं अब डिटा को सकते हैं क्योंकि data जो store होता है वो randomly होता है लेकिन ये sequential manner में काम करता है sequential manner का मंदब क्या है line by line एक line के बाद दोसी line दोसी line के बाद तिसली line तो यहाँ पर इस वज़े से ये data की store नहीं कर पाता है ठीक है तो magnetic tape क्या है देखिए आप ये देखते हैं screen में magnetic tape appears similar to the tape used in music cassettes okay ये tape के जैसा होता है okay और इसका जो use है music कैसे सुनने में होता है it is a plastic tape with magnetic coating ये plastic tape होता है जिसके ऊपर magnetic coating की जाती है mainly it is used to storing music movie इसका जो सामानता use है वो music और movie वो store करने के लिए होता है it is not used to store data in it इसमें data को store नहीं किया जा सकता है because as we know it comes under sequential access क्योंकि हम जानते हैं कि ये sequential access के अंतर गता आता है and it reads data line by line और ये data को line by line read करता है so that we can't find the exact location of data इसलिए हम data की exact location find नहीं कर सकते हैं तो इस तरह से आपने देखा कि magnetic tape जो आपका है वो cassette होता है जिसमें आप music सुन सकते हैं इसमें real होती है real के उपर data को insert किया जाता है आपकी music को insert किया जाता है ठीक है तो आप आप देख सकते हैं इस picture में आप देख सकते हैं कि आपके क्या है कैसेट्स है ठीक है ये देखिए पूरा कैसे लिए दिखाई दे रहा है ये इस तरह के पुराने आप जरूर देखे होंगे ठीक है तो इसको बोलते हैं magnetic tape तो आप आपको समझ में आया होगा आप इसका screenshot ले सकते हैं इसका screenshot ले लीजिए और इसके notes बना लीजिए ठीक है थैंक यू सो मच आप आप